अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खुश होंगे। मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ creamy fruits salad की रेसिपी, जो कि झटपट तैयार हो जाती है। चलते हैं अपने किचन में और बनाते हैं creamy fruits salad. इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एक प्याली पीच, एक प्याली एप्पल्स, बनानास, बॉयल मैक्रोनीज, एक प्याली मैंगोज़, एक प्याली ग्रेप्स, फ्रूट कॉकटेल्स है मेरे पास, वो यूज़ कर रही हूँ। इसके लिए ओलपड़ की क्रीम यूज़ कर रही हूँ, थोड़ी सी मायोनीज़। अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बोल में मैं मायोनीज़ ऐड कर रही हूँ, ये तकरीबन टू टेबल स्पून है। अब इसमें क्रीम ऐड करते हैं। क्रीम को मैंने प्याली में निकाल के फेंट लिया था, ये बोल में अब ऐड करते हैं। अब मैं इसमें शुगर ऐड कर रही हूँ। टू टेबल स्पून ऑफ शुगर मैंने इसमें यूज़ की है। हाफ टेबल स्पून इसमें मैंने ब्लैक पेपर यूज़ की है। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। जी तो ये बहुत अच्छा मिक्स हो गया है। इस पे मैंने थोड़ा सा नमक भी ऐड किया था, बिल्कुल एक पिंच के बराबर। अब इसमें मैं मैक्रोनीज ऐड कर रही हूँ, मैंगोज़ ऐड कर रही हूँ। अब बनाना डालते हैं। अब इसमें एप्पल्स डालते हैं। टर्न ऑफ ग्रेप्स। अब इसमें पीच ऐड कर रहे हैं। फ्रूट कॉकटेल्स ऐड करते हैं। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। देखिए फ्रूट सारे मिक्स हो चुके हैं इक्वली। इसको ठंडा करके यूज़ करें, बहुत ही मज़ेदार लगती है। अब हम इसको सर्विंग बोल में ऐड करते हैं।
जी तो मज़ेदार creamy fruits salad रेडी है। मेरे पास एक चेरी थी तो वो उसके ऊपर काट के लगा दी है। देखिए कितनी खूबसूरत मज़ेदार लग रही है। जी, ये तो मेरी रेसिपी creamy fruits salad की, जो कि बहुत ही मज़ेदार तैयार हुई है। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।